Hello everyone, welcome to Elites Grid. I hope कि आपकी प्रिपरेशन सही चल रही होगी और जितने भी हम लोग कॉन्सेप्ट वीडियो अपडेट कर रहे हैं आप उसको सही से सीख रहे होगे। इस पर्टिकुलर वीडियो में मैं कॉन्सेप्ट कोई डिस्कस करने नहीं आया हूं। बेसिकली ये चीज डिस्कस करने आया हूं कि what is the importance of July and August for you. Basically July तो ऑलमोस्ट खत्म होने वाला है और अगस्त पूरा कंप्लीट मंथ आपके पास है और जुलाई और अगस्त सबसे इंपॉर्टेंट मंथ होते हैं कैट की प्रिपरेशन के लिए। क्यों सबसे इंपॉर्टेंट मंथ है, अंडरस्टैंड that point कि जैसे हम लोगों का फेसबुक ग्रुप है उस पर तीन से चार दिन पहले किसी एक स्टूडेंट ने पूछा कि एम कैट या टाइम की टेस्ट सीरीज कितने की है, तो वहां पे एक कमेंट था, मेरे ही स्टूडेंट का एक कमेंट था कि अगस्त तक वेट कर लो और काफी लोग डिमोटिवेट हो जाएंगे तो अपने आप ही वो लोग सस्ते में बेच देंगे test series. Now understand this point कि जुलाई और अगस्त में सबसे ज्यादा स्टूडेंट क्विट करते हैं प्रिपरेशन। रीजन क्या है क्विट करने का? कई रीजन हो सकते हैं। या तो मॉक्स में कम स्कोर आ गए, या तो बहुत ज्यादा एग्जॉस्ट हो गए हैं शुरुआत से प्रिपरेशन करते करते, जिन्होंने जनवरी से स्टार्ट करी है, बिकॉज बहुत ही एक बड़ी जर्नी है, एक साल कम नहीं होता है, एक साल पांच मंथ छह मंथ बहुत बड़ी जर्नी है। सिक्स मंथ में टाइम आएगा जब डिमोटिवेट हो जाएंगे कि क्यों एमबीए करना चाहते हैं, बहुत चीजें कोरोना के चलते और ज्यादा इश्यूज, तो काफी ज्यादा ऐसे पॉइंट होते हैं जिससे क्विट करने का इस समय काफी स्टूडेंट में रहता है। क्योंकि जब ये जैसे साइन कर्व बना हुआ है, सबको पता है दिस इज साइन कर्व, और यहां से प्रिपरेशन स्टूडेंट की स्टार्ट हुई है, ये प्रिपरेशन का स्टार्ट है, दिस पॉइंट इज। यहां से जब स्टार्ट करता है ना तो उस समय थोड़ा सा जोश भी रहता है, जब नई नई प्रिपरेशन स्टार्ट होती है, सब चीजें ट्रैक पर, सारे असाइनमेंट ट्रैक पर, सारे जितनी भी जितनी भी चीजें चल रही हैं सब कुछ ट्रैक पे, असाइनमेंट ट्रैक पे, रिवीजन ट्रैक पे, क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कर रहे हैं, ग्रुप्स पे एक्टिव है, सब चीजें चलती हैं। फिर एक पॉइंट आता है जब पीक पर पहुंच जाती है प्रिपरेशन, और जब पीक पर भी प्रिपरेशन पहुंच जाती है ना, जब लेट, लेट करो स्टूडेंट हर दिन का सेवन टू एट आवर दे रहा है और लगातार तीन से चार दिन किसी भी रीजन के कारण, या फैमिली इश्यूज हो या जॉब इश्यूज हो, किसी इश्यूज के कारण अगर चार से पांच दिन का एक साथ प्रिपरेशन नहीं हो पाती है, वहां से स्टार्ट होती है डिमोटिवेट होने की जर्नी। और धीरे धीरे वो जो स्टूडेंट पीक पर आया था, धीरे धीरे उसकी जर्नी धीरे धीरे कम होने लगती है, टाइम कम होने लगता है स्टडी का और जर्नी कम होने लगती है। तब तक जब तक ये फेज खत्म होता है ना, मैक्सिमम स्टूडेंट के लिए उस समय जून जुलाई आ चुका होता है। और अब वो लोग अपने मॉक्स स्टार्ट करते हैं, एक से दो मॉक्स देते हैं और शुरुआत के एक दो मॉक में स्कोर कम आ जाता है। जैसे ही स्कोर कम आता है तो उनकी जर्नी और ज्यादा निगेटिव में मूव करने लगती है, धीरे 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 डिमोटिवेट होने लगते हैं। और यहां पर पहुंच के तीन से चार मॉक होंगे, स्कोर कम आएगा, यहां पे पहुंच के क्विट कर देते हैं प्रिपरेशन को। और ट्रस्ट करो कि जैसे ही क्विट करते हैं वैसे ही बाकी स्टूडेंट को मौका मिल जाता है कि अपनी चीजों को पेस पे लाएं, क्योंकि कई स्टूडेंट को ये चीजें नहीं आइडिया, जिन जो फर्स्ट टाइम प्रिपरेशन कर रहे होते हैं, कि मॉक्स कैट को डिसाइड नहीं करेगा तुम्हारा।
फर्स्ट जो मॉक होता है तुम्हारा वो कभी भी कैट के स्कोर का रेप्लिका नहीं है, लेकिन लास्ट मॉक जो है वो ऑलमोस्ट कैट के स्कोर का रेप्लिका रहेगा तुम्हारा। तो तुम्हें मॉक ये नहीं देखना, तुम्हारी एक जर्नी है ये पूरी, ये, ये साइन कर्व है एक तरह से। तुम आगे जाओगे, ऊपर ऊपर होगे, पीक पे होगे प्रिपरेशन की, फिर धीरे धीरे प्रिपरेशन डाउन होगी, डाउन होगी, डाउन होगी, डाउन होगी, और यहां पे पहुंच के जुलाई और अगस्त में you will quit the preparation. और तुम सोचोगे कि यार अब, अब टाइम मेरे पास दो तीन मॉक में कम स्कोर आया, मेरे पास टाइम लिमिटेड है, चलो 2021 में प्रिपरेशन करेंगे। और 2021 में या तो तुम्हारी प्रिपरेशन यहां से ही स्टार्ट होगी या तो तुम्हारी प्रिपरेशन इस पॉइंट से स्टार्ट होगी कहीं से। एंड ट्रस्ट मी, चाहे यहां से स्टार्ट हो, चाहे ओरिजिन से स्टार्ट हो या थोड़ा सा उसके बाद स्टार्ट हो, फिर भी तुम जुलाई और अगस्त में इस पोजीशन पे ही ऑलमोस्ट हो गए। और ये मैं एवरेज और मैक्सिमम स्टूडेंट के लिए बात कर रहा हूं, 99.859% स्टूडेंट के लिए। बाकी वो 0.1% स्टूडेंट ऐसा रहेगा जो अच्छी प्रिपरेशन पहले से, जिनका बेस स्ट्रांग है, बहुत बेस स्ट्रांग है, है ना, वो लोग शायद इस चीज को ना फेस करें, लेकिन मैक्सिमम स्टूडेंट इस चीज को फेस करेंगे ही करेंगे। और यहां पे जब तुम क्विट कर देते हो ना, तो एक विशियस साइकिल बन जाती है जो तुम्हें हर साल रिपीट करनी पड़ती है। और जो स्टूडेंट यहां पे क्विट नहीं करता है वो अपनी जर्नी को फिर से ऊपर ले जाता है, फिर से वो ऊपर ले जाएगा, ऊपर ले जाएगा, ऊपर ले जाएगा, और एक टाइम आएगा जब कैट में वो कैट के सेंटर में बैठा होगा तो अपनी जर्नी के इस पॉइंट पर होगा। लेकिन उसके लिए तुम्हें ये यहां पर ये जो क्विट का पॉइंट है, यहां तुम्हें क्विट नहीं करना है। यहां पे मैक्सिमम स्टूडेंट टूट जाते हैं जब मॉक्स में तीन चार मॉक्स में स्कोर कम आया, थोड़ा बहुत थोड़ा बहुत कहीं से फैमिली प्रेशर, कहीं जॉब का प्रेशर हुआ और यहां पे क्विट कर देते हैं। और जैसे ही क्विट करोगे एक साल तुम्हारी लाइफ का वहीं खत्म हो जाएगा, क्योंकि क्विट करने से तुम्हारा वो नहीं है कि तुम्हारा कुछ सिलेक्शन हो जाएगा ना। QUITTING is not an option. अगर तुम्हारा सिलेक्शन ना भी हुआ और तुमने ये जर्नी कंटिन्यू रखी और तुम यहां पे भी पहुंच पाए, तो ये वाली लर्निंग अलग फेस पे होती है। यहां का जीरो और यहां के जीरो में शायद कर्व में डिफरेंस नहीं होता है, बट रियल लाइफ में यहां पे डिफरेंस है। ये जीरो तुम्हारी यहां से यहां तक की लर्निंग तुम्हें दे जाता है। इतने पार्ट की जो लर्निंग है ना, वो तुम्हें नेक्स्ट ईयर में हेल्प करेगी। लेकिन जब यहां पे क्विट कर दोगे ना, देन अगेन तुम इस वाले ओरिजिन के जीरो से स्टार्ट करोगे। यहां पे कुछ एक्स एक्सिस का एक्स एक्सिस होगा, मतलब वो तुम्हारी लर्निंग है। ये तुम्हारा पहला ये पॉइंट है learning, and this is your selection. तुम यहां पे अगर पहुंचोगे, यहां तक अपनी प्रिपरेशन को भी ले गए इस साल, तो लर्निंग फेज पे रहोगे, सिलेक्शन नेक्स्ट ईयर हो जाएगा तुम्हारा, तुम नेक्स्ट ईयर के कैट में इस फेज पर होगे। लेकिन अगर तुमने क्विट कर दिया, you have to start from here only.
तो ये तुम्हें डिसाइड करना है कि तुम अगस्त में अपना कोर्स सस्ते में बेचोगे, कि तुम अगस्त में अपनी टेस्ट सीरीज सस्ते में बेच रहे हो, या तुम्हें यह चीज डिसाइड करनी है कि तुम इस बार मॉक देके इसी बार कैट को क्रैक करोगे। ये तुम डिसाइड करोगे खुद से, ये तुम्हें ही डिसाइड करना है। और तुम्हें इस पॉइंट पर आकर, क्योंकि maximum student, maximum student trust करो जुलाई अगस्त में अपनी प्रिपरेशन को क्विट करते हैं, और जब वो क्विट करते हैं तो बाकी स्टूडेंट के पास मौका है, शायद जो क्विट कर रहे हैं उनको नहीं रोक सा-, रोका जा सकता। कुछ स्टूडेंट शायद इस चीज को समझें कि quitting is not an option, it is never an option, कभी भी ऑप्शन नहीं है, वरना अपनी जर्नी को तुम्हें फिर से बैकवर्ड से स्टार्ट करना पड़ेगा। अपनी जर्नी को अगर अच्छे से कवर करना है तो क्विट ना करके अपने बेसिक पे वर्क करो। अभी भी अगर तुमने प्रिपरेशन अभी भी स्टार्ट करी है तो अभी भी तुम्हारे पास इनफ टाइम है कि तुम इस प्रिपरेशन को आगे ले जाओ और कैट में अच्छा स्कोर कर पाओ। इनफ टाइम है हमारे पास, चार मंथ है, दो मंथ अपने बेसिक पे दो, दो मंथ मॉक्स पे दो। अगर जिनकी प्रिपरेशन हो चुकी है, हो चुकी है वो चार मंथ मॉक्स पे कंसंट्रेट करें, डिपेंड्स ऑन द क्वेश्चन और जब तुमने अपनी प्रिपरेशन स्टार्ट करी है, ठीक है। जस्ट क्विट मत करो, रेगुलर रहो, सीखते रहो चीजों को। तुम्हें पता नहीं है कि मॉक्स में भले कई स्टूडेंट ऐसे होते हैं जिनके मॉक्स में 90, 91 परसेंटाइल, 80, 85 परसेंटाइल आ रहे हैं, लेकिन कैट में उनका शायद दिन होता है या वो पेशेंस अच्छा रख पाते हैं और 99 प्लस क्रॉस कर देते हैं। इस चीज को थोड़ा सा तुम्हें समझना पड़ेगा कि सिर्फ मॉक का स्कोर तुम्हारा कैट का स्कोर नहीं रेप्लिकेट करेगा। पहले मॉक का स्कोर तो 100% नहीं करेगा, शुरुआत के 10 मॉक का भी नहीं करेगा, लेकिन जो लास्ट मॉक होगा वो डिसाइड करेगा कि तुमने कितनी मेहनत करी है, कितनी प्रिपरेशन करी है, और वो लास्ट मॉक का स्कोर ऑलमोस्ट 99% केसेस में that will be replica of your CAT score. वही तुम्हारा कैट स्कोर का रेप्लिका होगा कि हाँ तुमने लास्ट मॉक में अच्छा किया। लर्निंग फेज है मॉक। मॉक तुम्हारा हर एक मॉक तुम्हें 34 क्वेश्चन क्वांट के सिखाएगा, 8 सेट LRDI के सिखाएगा, 6 आरसी सिखाएगा, पैरा जंबल सिखाएगा। मेक श्योर कि जब एक मॉक खत्म हो तो उस मॉक से रिलेटेड कोई क्वेश्चन अगर दूसरे मॉक में बनेगा तो वो गलत ना हो। ये नहीं है कि तुम हर, हर एक मॉक में कुछ क्वेश्चन ऐसे होंगे जिसमें तुम सफर करोगे, बट वही तो ब्यूटी है मॉक्स की ना, कि तुम्हें सीखना है वहां से। Mocks are just for your learning. तुम्हें 3 घंटे बैठना सिखाता है। पहले तो कई स्टूडेंट ऐसे होंगे जिन्होंने पहला मॉक दिया होगा, उनसे 2 घंटे के बाद बैठा भी नहीं गया होगा, वो एनर्जी लेवल ही नहीं मेंटेन हो पाता। पहले तो तुम्हें 3-4 मॉक तो लगेंगे सिर्फ एनर्जी लेवल मेंटेन करने के लिए। थोड़ा पेशेंस रखो, पेशेंस रखोगे चीजें अपने आप ही इंप्रूव होने लगेंगी, अपने आप ही तुम देखोगे कि जिस जो तुम 80 मार्क्स, 60 मार्क्स, 70 मार्क्स में तो मॉक्स पे 70 से 140 की जर्नी कब हो गई तुम्हें पता भी नहीं चलेगा। बट जस्ट पेशेंस रखना बहुत जरूरी है, क्विट नहीं करना है। जुलाई और अगस्त में इतने स्टूडेंट है, वो स्टूडेंट तुम्हें नहीं बनना है जो क्विट करता है। तुम्हें धीरे धीरे अपनी जर्नी को एक बार फिर से ऊपर ले जाना है, तुम्हें इस पॉइंट पे लेके आना है। यहां पर ये तुम्हारा कैट है और यहां पे तुम्हारी, अगर तुम्हारा ना भी हुआ तुम फिर भी इस फेज पर होगे और that will be learning for you, ठीक है। चलो I hope कि तुम क्विट नहीं करोगे, अपनी प्रिपरेशन कंटिन्यू रखोगे, सीखते रहोगे जितना सीखने को जहां से मिल रहा है, अपने कोचिंग से, जहां से भी तुम्हें जितना यूट्यूब से जो मिल रहा है वहां सीखते रहो। कैट में हो सकता है तुम्हारा दिन हो और you will crack this exam. ठीक है, चलो all the best, thanks and happy learning. फिर मिलेंगे किसी और वीडियो के साथ और किसी और कॉन्सेप्ट के साथ। Thanks and happy learning.